Hello friends, welcome to study news. तो हाल ही में नेल्सन मंडेला दिवस मनाया गया है और नेल्सन मंडेला प्राइज़ दिए गए हैं। सो जानेंगे नेल्सन मंडेला के बारे में और इनके जीवन के बारे में और नेल्सन मंडेला प्राइज़ क्यों और किसे दिए जाते हैं, ये सब जानेंगे। So let's start. Nelson Mandela का जन्म 18 जुलाई 1918 को South Africa के Eastern Cape में एक जगह है Muezzo में हुआ था। इनके पिता का नाम था गेडला हेनरी फाकेनिस्वा और इनकी माँ का नाम Nekufi Noskeni था। ये South Africa के पहले अश्वेत राष्ट्रपति थे। राष्ट्रपति बनने से पहले इन्होंने काफ़ी संघर्ष किए। इन्होंने दक्षिण अफ्रीका में सदियों से चल रहे रंग भेद का विरोध किया और वहाँ पर रंग भेद का विरोध करने वाले अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस और इसके सशस्त्र गुट Umkhonto वे सिज़वे के अध्यक्ष बने। इस संघर्ष में उन्हें 27 वर्ष के लिए रॉबेन द्वीप के एक कारागार में डाल दिया गया, जहाँ पर उन्हें कोयला खनन का काम करना पड़ा। इसी कारण ये दक्षिण अफ्रीका और विश्व में रंग भेद का विरोध करने के प्रतीक बन गए। इसीलिए यूनाइटेड नेशंस ने उनके जन्मदिन को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया। इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा Clarkberry Missionary School से पूरी की और फिर इसके बाद की पढ़ाई इन्होंने Methodist Missionary School से की। जब ये 12 वर्ष के हुए तभी इनके पिता की मृत्यु हो गई, जिसके कारण इन्हें पैसे कमाने के लिए एक कानूनी फर्म में क्लर्क का काम करना पड़ा। फिर यहीं से इनकी धीरे-धीरे सक्रियता राजनीति में बढ़ती चली गई और रंग के आधार पर होने वाले भेदभाव को दूर करने के लिए इन्होंने राजनीति में कदम रखा। 1941 में मंडेला जोहान्सबर्ग चले गए, जहां इनकी मुलाकात वॉल्टर सिसुलू और वॉल्टर एल्बर्टाइन से हुई। उन दोनों ने राजनीतिक रूप से मंडेला को बहुत प्रभावित किया। वॉल्टर मैक्स सिसुलू एक दक्षिण अफ्रीकी रंग भेद विरोधी कार्यकर्ता और सदस्य थे। अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस के महासचिव और संगठन के उपाध्यक्ष के रूप में कई बार कार्य कर चुके थे। इन्हें भी रॉबेन द्वीप पर रखा गया था, जहां उन्होंने 25 साल से अधिक की सज़ा काटी थी। फिर इन्होंने 1944 में African National Congress में शामिल हो गए, जिसने रंगभेद के विरोध में आंदोलन चला रखा था। इसी वर्ष उन्होंने अपने मित्रों और सहयोगियों के साथ मिलकर African National Congress Youth League की स्थापना भी की थी। 1947 में वे लीग के सचिव चुने गए थे। 1961 में मंडेला और उनके कुछ मित्रों के विरुद्ध देशद्रोह का मुकदमा चला, परंतु उसमें उन्हें निर्दोष माना गया।
फिर इसके बाद 5 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को उन्हें मजदूरों को हड़ताल के लिए उकसाने और बिना अनुमति देश छोड़ने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया था। उन पर मुकदमा चला और 12 जुलाई 1964 को उन्हें उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई। सज़ा के लिए उन्हें रॉबेन द्वीप की जेल में भेज दिया गया, किंतु सज़ा से भी उनका उत्साह कम नहीं हुआ था। उन्होंने जेल में भी अश्वेत कैदियों के साथ मिलकर संघर्ष जारी रखा था। जीवन के 27 वर्ष कारागार में बिताने के बाद 11 फरवरी 1990 को इनकी रिहाई हुई। रिहाई के बाद समझौते और शांति की नीति द्वारा उन्होंने एक लोकतांत्रिक और बहुजातीय अफ्रीका का नींव रखा। उन्नीस सौ चौरानवे में दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद रहित चुनाव हुए। अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस ने बासठ प्रतिशत मत प्राप्त किए और बहुमत के साथ उनकी सरकार बनी। 10 मई उन्नीस सौ चौरानवे को मंडेला अपने देश के सर्वप्रथम अश्वेत राष्ट्रपति बने। दक्षिण अफ्रीका के नए संविधान को मई उन्नीस सौ छियानवे में संसद की ओर से सहमति मिली, जिसके अंतर्गत राजनीतिक और प्रशासनिक अधिकारियों की और अधिकारों की जांच के लिए एक संस्थाओं की स्थापना की गई। उन्नीस सौ संतानवे में वे सक्रिय राजनीति से अलग हो गए और दो वर्ष पश्चात उन्होंने 1999 में कांग्रेस अध्यक्ष का पद भी त्याग दिया। Nelson Mandela बहुत हद तक महात्मा गांधी की ही तरह अहिंसा के मार्ग पर चलने वाले थे। उन्होंने गांधी को प्रेरणा स्रोत माना था और उनसे अहिंसा का पाठ भी सीखा था। इसके बाद 5 दिसंबर 2013 को मंडेला के फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाने के कारण इनकी मृत्यु हो गई। इस वक्त ये पंचानवे वर्ष के थे। देश को लोकतांत्रिक बनाने और रंग भेद से मुक्त कराने के कारण ही दक्षिण अफ्रीका के लोग मंडेला को राष्ट्रपिता मानते हैं। उन्हें लोकतंत्र के प्रथम संस्थापक के रूप में भी देखा जाता है। 2004 में जोहान्सबर्ग में स्थित सैंडटन स्क्वायर शॉपिंग सेंटर में मंडेला की मूर्ति स्थापित की गई और सेंटर के नाम बदलकर नेल्सन मंडेला स्क्वायर रख दिया गया। दक्षिण अफ्रीका में प्राय उन्हें मदीबा कहकर बुलाया जाता है, जो बुजुर्गों के लिए एक सम्मान सूचक शब्द होता है। नवंबर 2009 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने रंग भेद विरोधी संघर्ष में उनके योगदान के सम्मान में उनके जन्मदिन मतलब 18 जुलाई को मंडेला दिवस घोषित किया गया। सड़सठ साल तक मंडेला के इस आंदोलन से जुड़े होने के उपलक्ष्य में लोगों से दिन के 24 घंटों में से सड़सठ मिनट दूसरों की मदद करने के लिए आग्रह किया गया। Nelson Mandela जी को विश्व के विभिन्न देशों और संस्थाओं द्वारा 250 से भी अधिक सम्मान और पुरस्कार प्रदान किए गए थे।
उन्नीस सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति फ्रेडरिक विलेम डी क्लार्क के साथ संयुक्त रूप से नेल्सन मंडेला को नोबेल का शांति पुरस्कार प्रदान किया गया था। इन्हें प्रेसिडेंट मेडल ऑफ फ्रीडम प्रदान किया गया है, ऑर्डर ऑफ लेनिन मिला है, भारत रत्न से भी नवाजा गया है, निशान पाकिस्तान भी मिला है और 23 जुलाई 2008 को गांधी शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। इस साल के यूनाइटेड नेशंस 2020 के नेल्सन मंडेला पुरस्कार के विजेता ग्रीस के मैरियाना वर्दिनोइनिस और गिनी के मोरिसाना कोएट हैं। इन पुरस्कारों की घोषणा महासभा अध्यक्ष तिजानी मोहम्मद बंदे ने की थी। नेल्सन मंडेला के इक्यानवें जन्मदिवस पर यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल बान की मून ने कहा था कि मंडेला संयुक्त राष्ट्र में उच्च आदर्शों के प्रतीक हैं। मंडेला को यह सम्मान शांति स्थापना, रंग भेद उन्मूलन, मानवाधिकारों की रक्षा को और लैंगिक समानता की स्थापना के लिए किया गया सतत प्रयास के लिए दिया जाता है। इस बार के विजेता मेरियाना वर्दिनोइनिस की बात करें तो ये एक यूनानी है। यूनान मतलब ग्रीस देश को कहते हैं। इन्होंने बच्चों को जो कैंसर से पीड़ित होते हैं उनके लिए स्वास्थ्य संबंधित कई कार्य किए हैं और बच्चों के अधिकारों के संरक्षण के लिए भी काम किया है। इसके बाद हैं मोरिसाना कोएटे। इन्हें भी इस बार का United Nations Nelson Mandela prize मिला है। ये भी एक मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं जिन्होंने महिलाओं और लड़कियों के प्रति उनके योगदान के लिए कार्य किया है। इन्होंने महिलाओं के खिलाफ हानिकारक परंपराओं, विशेष रूप से वुमन सेक्स डिसेबिलिटी के खिलाफ लड़ाई में एक प्रमुख वकील की भूमिका निभाई है। इनसे पहले नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2015 में दिए गए थे, जिसमें नामीबिया की डॉक्टर हेलेना एंड्यूम और पुर्तगाल के मिनिस्टर जॉर्ज फर्नांड ब्रैंको को दिया गया था। डॉक्टर हेलेना की बात करें तो ये नामीबिया में नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं, जो नामीबिया में आँखों से संबंधित बीमारियों से पीड़ित लोगों के बीच उनके इलाज के लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। पुर्तगाल के जॉर्ज फर्नांडो ब्रैंको की बात करें तो इन्होंने पुर्तगाल में लोकतंत्र की बहाली के लिए संघर्ष किया। 1970 के दशक की शुरुआत में वहाँ की तानाशाही अदालतों में कई मामले उठाए। इन्होंने कई राजनीतिक कैदियों का बचाव किया और वहाँ पर मानवाधिकार आयोग के सदस्य भी बने।
ये पुरस्कार हर पाँच साल में प्रदान किए जाते हैं। तो यहाँ पर आपको Nelson Mandela के बारे में काफ़ी जानने को मिला होगा। इनका संघर्षमय जीवन कैसा था, इन्होंने रंग भेद के खिलाफ एक लंबी लड़ाई लड़ी थी जिसमें ये सफल हुए। तो ये थी पूरी जानकारी Nelson Mandela के बारे में। So thanks for watching this video. आपका दिन शुभ हो। Please share, subscribe and comment.